दोस्तो नमस्कर पिछली बार पिछले हमारे जो एपिसोड में हमने बात की थी EPDES के एक घोटाले की EPDES प्रोजेक्ट 2014 से चल रहा है जिसमें राशन डीलर्स को पॉस मशीन दी गई थी 2014 से घोटाला चलू हुआ था आज तक लगातार चल रहा है इसमें एक कंपनी की बात हमने अपने पिछले एपिसोड में की थी जिसमें कि हमने लिंक वेल कंपनी के घोटालों की बात की थी लिंक वेल कंपनी के जो डॉक्यूमेंट्स हमें उद्यापूर से मिले सेम हमारा दूसरी चीजों में भी था अब हम बात करते हैं दूसरी कंपनी जो एनलोजिक्स है एनलोजिक्स के बारे में यह दूसरी कंपनी जिसने इसी तरीके के गोटा ले किये इस तोग वे गोटा ले किये जो दस्तावेज हमें मिले वो टॉप से जारी किये गए थे लेकिन टॉप बालों ने का भया हम ऐसा कोई दस्तावेज जारी नहीं करतें तो देखिए एक बार पहले अपन दस्तावेजों को देखते हैं जो हमारे पास उपलब्द हैं यहाँ पर टौक से डियो आईटी के ओफिस से हम के दस्तावेज हमें राजकौम से डियो आईटी के हेड ओफिस जो राजकौम पर यहाँ से हमें मिला RTI के अंतरगत इसके अनुसार जनवरी 2018 की कुछ अटेंडेंस इन्होंने पेश की हुई थी और उसके बेसिस पर इस फर्म एनलोजिक्स टेकनलोजी इंडिया लिमिटीड को पेमेंट किया गया था यह जनवरी 2018 की ऐसी रिपोर्ट सापकी शुरू से लाज्ट तक बहुत सारी हैं पूरे कार्टन भरके आया था जब मैंने ये आर्टिया में मंगवाया था दूसरी रिपोर्ट फर्मरी 2018 वो ही टॉक की रिपोर्ट है एनलोजिक टैक इंडिया लिमिटीड की वो ही कुछ अटेंडेंस हैं तीसरी रिपोर्ट आपकी फिर मार्च 2018 की तो कहने का मतलब है हर अलग अलग मैंने की अटेंडेंस आती है यह हर डिस्टिक की आती है जाच तो हर डिस्टिक की होनी चाहिए लेकिन हम तो कह रहें जिसके दस्तावेज हम दे रहे हैं उसकी तो कर लो ऐसे और बहुत सारी डिस्टिक्स हैं जहां पर यह बहुत अच्छी तरह से जाच होनी चाहिए कि यह पेमेंट हुए है यह लोग लगे है या नहीं लगे है तो दोस्तो इसके बाद हमने RTA एप्लिकेशन फाइल की Department of IT के ओफिस में Collected Tom हमने एप्लिकेशन फाइल की 24.10.2020 को हमने का वह यह Report of Monitoring of EPDES SLA वाली जो आपकी रिपोर्ट्स है दे दीजिए जनवरी 18 से फरवरी मार्च हमने का चलो सेंपल देखते हैं तो तीन महने की रिपोर्ट्स हमने इनसे मांगी इनका जो जवाब Joint Director का आया बहुत इंट्रेस्टिंग है Joint Director टौक ने हमें जवाब दिया इन्होंने हमें जवाब दिया उप्रोक्त विश्यांतरगत लेख है कि आप द्वारा Report for Monitoring of EPDES SLA Issues For January 2018, February 2018, March 2018 विशय में संबंदित दस्तावेज रास्त जे इस तर से सूचना प्राद्योगी केवं संचार विवाग जैपूर द्वारा जारी किये जाते हैं हम जारी नहीं करते हैं जैपूर द्वारा जारी किये जाते हैं इस कारियले में उक्त के संबंद में किसी भी प्रकार के दस्तावेज उपलब्द नहीं हैं इस से तु आप राज जिस तर पर सूचना प्राद्योगी के संचार विवाग योजना ववन परिसर तिलक मार्ग जैपूर से संपर कर सकते हैं भई जब टॉंक ने दस्तावेज जारी नहीं किये तो टॉंक आफिस के दस्तावेज डियो आईटी राजकुम में कैसे मिले इसका मतलब इस फर्म ने फरजी वाड़ा किया 2021 से यह दूसरा मामला है जिसको कि मानने मंत्री जी डाक्टर क्रोलाल मीना जी ने हों मिनिस्टर को दिया था और हों मिनिस्टर ने उसी दिन डी जी पी साब को फोन किया था जैसा की मीडिया में आया था तो क्या हुआ? क्या एक होम मिनिस्टर के कहने पर एक FIR नहीं हो रही है? जिनमें कि हम डॉक्यूमेंटरी एविडेंस दे रहे हैं? और मैं नहीं कह रहा हूँ, पहले मंत्री जी ने इसको समझा, डॉक्टर साव ने इसे समझा, डॉक्टर साव ने होम मिनिस्टर को दिया, हो documentary evidences के साथ 2021 से इसकी शिकायते चल रही हैं 2021 से अलग-अलग इस तर पर मैं इसको लिख रहा हूँ FIR नहीं होगी और अगर डियो आइटी का बश चले तो होगी भी नहीं क्योंकि सब ने बहुत माल बनाया है पहले officer थे तपन कुमार जी उसके बाद आगए R.C. शर्मा जी के तो बड़े उट पटांग कबारे हैं जो कि आपके सामने में प्रस्तुत करूँगा बहुत बड़े बड़े घोटाले उनके हैं और तीसरा अब पवंज जांगिर जी है मेरे समझ में नहीं आता finance officers ने payment कैसे करवा दिया कौशल, किशोर, गुपता, निले, शर्मा कैसे payment करवा दिया इन्होंने और गब payment हो गया तो क्या इनकी कोई जिम्मेदारी नहीं बनती कि इनको verify किया जाए चलिए नहीं किया ये तो प्रॉसीजर लेक्सिज होगे मैं तो documentary आपको लाके दे रहा हूँ है अब तो action ले लिजे शिमान नहीं लेंगे बजनलाल जी अपनी बजन मंडली में मस्त हैं गहलोस साव ने पास साल होटलों में निकाल दिये देखते हैं हमारे राजी का क्या होता है नमस्कर